जय हिंद। आज हम लोग SSC MTS 2000 M SSC MTS का फाइव ईयर पेपर को डिस्कस कर रहे हैं। हम लोग 2022 के पेपर को देख चुके हैं, उनका प्लेलिस्ट बना दिया गया, आप उसको जाके प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। आज हम लोग 2021 के पेपर को डिस्कस करने वाले हैं। तो अब हम लोग 2021 के पेपर को डिस्कस कर रहे हैं और चलिए स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन पहले सेट को। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मद जो है भारत के चालू खाता शेष यानी करंट अकाउंट बैलेंस को प्रत्यक्ष और प्र, और तौर पर प्रभावित नहीं करता है, तो राजस्व आय जो है प्रभावित नहीं करता है। तो निम्नलिखित में से कौन सा मद जो है भारत के चालू खाता शेष यानी करंट अकाउंट बैलेंस जो है उसको प्रत्यक्ष तौर पर प्रभावित नहीं करता है, तो राजस्व आय इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है विक्रमादित्य सिक्स, जिनके दरबारी कवि बिल्हन ने उनके जीवनी लिखी थी, वो आपका चालुक्य वंश से के शासक थे। तो विक्रमादित्य सिक्स जो है आपका उन उनके दरबारी कवि बिल्हन ने उनकी जीवनी लिखी थी, वो आपके चालुक्य वंश से संबंधित थे। नेक्स्ट है भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाते हैं? तो 24 दिसंबर को मनाते हैं। भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस हम लोग 24 दिसंबर को मनाते हैं, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस त्यौहार को मणिपुरी नववर्ष के नाम से भी जाना जाता है? तो चरोबा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से किस त्यौहार को मणिपुरी नववर्ष के रूप में जानते हैं? तो चरोबा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा रोग जो है फ्लेवी वायरस के कारण नहीं होता है? तो पोलियो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो निम्न में से कौन सा रोग जो है फ्लेवी वायरस के कारण नहीं होता है? तो पोलियो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सितंबर 2020 तक की स्थिति के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में अंकित है? तो ये जो हो जाएगा केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सितंबर 2020 तक की स्थिति के अनुसार पूछ रहा है तो कौन सा राष्ट्रीय उद्यान जो है यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में सूचीबद्ध है? तो आपका केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अगस्त 2020 में भारतीय संसद भारतीय संसदीय समूह के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? तो आपका ओम बिरला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अगस्त 2020 के अनुसार जो है भारतीय संसदीय समूह के अध्यक्ष जो है आपके ओम बिरला हो जाएंगे। नेक्स्ट है विश्व का सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट निम्नलिखित में से कौन सा है? तो विंबलडन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो विश्व का सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट जो है आपका कौन सा है? तो विंबलडन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 1975 में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के समय भारत के राष्ट्रपति निम्नलिखित में से कौन थे? तो यह आपके फखरुद्दीन अली अहमद थे। तो 1975 में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो आपके फखरुद्दीन अहमद अली अली अहमद इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट है पदार्थ की निम्नलिखित में से किस अवस्था को बोस आइंस्टीन कंडेंसेट के नाम से भी जाना जाता है? तो पंचम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहला अवस्था सॉलिड, दूसरा अवस्था लिक्विड, तीसरा अवस्था गैस, चौथा हो जाएगा आपका कौन सा? चौथा हो जाएगा आपका प्लाज्मा, पांचवा हो जाएगा बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। तो पांचवा यही है बोस आइंस्टीन कंडेंसेट।
नेक्स्ट है, कार्बन के कुल कितने प्राकृतिक समस्थानिक होते हैं? तो तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कार्बन के कितने प्राकृतिक समस्थानिक होते हैं? तो तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, क्रोमाइट नामक खनिज का वैज्ञानिक नाम निम्नलिखित में से कौन सा है? तो हो जाएगा आयरन क्रोमियम ऑक्साइड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो क्रोमाइट नामक खनिज का वैज्ञानिक नाम जो है निम्नलिखित में से है आपका आयरन क्रोमियम ऑक्साइड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सिलिकॉन डाइऑक्साइड का एक गुण है? तो ये हो जाएगा आपका इसका गलनांक उच्च होता है। तो सिलिकॉन डाइऑक्साइड का जो एक गुण है इनमें से क्या होता है? सिलिकॉन डाइऑक्साइड का गलनांक जो है आपका थोड़ा हाई होता है, उच्च होता है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुसार संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य छः वर्षों की अवधि के लिए या वर्ष की आयु पूरी होने तक अपने पद पर रह सकता है। 65 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो भारतीय संविधान के अनुसार संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य छः वर्ष की अवधि के लिए या पैंसठ वर्ष की आयु पूरी होने तक अपने पद पर रह सकते हैं। नेक्स्ट है, संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत भारत के वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। तो संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत जो है भारत के वित्त आयोग का गठन जो आपका राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है, अरबपति वॉरेन बफे द्वारा संचालित फर्म निम्नलिखित में से कौन सी है? तो आपका बर्कशायर हैथवे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अरबपति वॉरेन बर्फे बफे द्वारा संचालित फर्म निम्नलिखित में से कौन सी है? तो आपका बर्कशायर हैथवे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस किस स्वयंसेवी संस्थान ने 2020 के सामाजिक उद्यमिता के लिए स्कोल पुरस्कार जीता है? तो जाएगा अरमान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से किस स्वयंसेवी संस्था ने 2020 के सामाजिक उद्यमिता के लिए आपका स्कोल पुरस्कार जीता है? तो आपका अरमान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, in which of the following state, किस स्टेट में Tilaiya Uttara mega power project जो है लोकेटेड है? तो तिलैया प्रोजेक्ट जो है कहाँ पे? झारखंड में हो जाएगा। तिलैया प्रोजेक्ट जो है आपका झारखंड में, और तिलैया बांध भी कहाँ पे? तिलैया बांध जो है आपका बराकर नदी पे है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पारंपरिक रूप से अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में रहने वाला आदिवासी समूह नहीं है? तो मुंडा नहीं है। मुंडा कहाँ मिलता है? झारखंड बिहार में मिलता है। तो ओंगवे हो जाएगा, जारवा हो जाएगा, सेंटलीज हो जाएगा। ओंगवे, ओंगे, जारवा और सेंटलीज। नेक्स्ट है, which of the following is not one of the smart triplet of the official mascot of the 2022 Asian game. तो हो जाएगा आपका इनमें से कौन सा नहीं है, उस स्मार्ट ट्रिपलेट में कौन सा नहीं आता है जो कि आपका मास्कट बनाया गया था 2022 के एशियन गेम में? तो किंचन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी ट्रिपलेट कौन कौन सा है आपका? कॉन्गोंग है, कॉन्गोंग है, चेनचेन है, या फिर लियान ली है, लियान लियान लियन है, लियान लियान। तो which of the following is not one of the smart triplets, तो कौन सा इनमें से स्मार्ट टॉपलेस ट्रिपलेट नहीं है? तो आपका एशियन गेम 2022 में तो आपका किंचन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी कॉन्गकोंग है, चेनचेन है और आपका लियान लियान है।
नेक्स्ट है, रानी रुद्रमा देवी का संबंध निम्नलिखित में से किस राजवंश से था? तो ककाटिया राजवंश से था। तो रानी रुद्रमा देवी का संबंध जो आपका ककाटिया राजवंश से था। नेक्स्ट है, in which state is the Nokrek biosphere reserve located? तो नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व जो आपका मेघालय में है। तो in which state is the Nokrek biosphere reserve located? तो आपका मेघालय इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नोकरेक कहाँ पे? मेघालय में हो जाएगा। नेक्स्ट है, ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा संगठन अन्य तीन संगठनों की तुलना में पहले स्थापित किया गया था? तो ब्रह्म समाज इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा संगठन जो है आपका अन्य तीन संगठनों की तुलना में पहले स्थापित किया गया था? तो इन सब में सबसे पहले स्थापना की थी ब्रह्म समाज का राजा राम मोहन रॉय के द्वारा। नेक्स्ट है, महादेव पहाड़ियाँ मुख्य रूप से किस राज्य में फैली हुई है? तो महादेव पहाड़ियाँ जो आपका मध्य प्रदेश राज्य में फैला हुआ है। तो महादेव पहाड़ियाँ जो है मुख्य रूप से आपके मध्य प्रदेश राज्य में फैला हुआ है। नेक्स्ट है, भारतीय मूल की दक्षिण अफ्रीकी गीता रामजी जिन्हें मार्च 2020 में अंतिम सांस ली, किस क्षेत्र में अपने योगदान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जानी जाती है? तो विषाणु विज्ञान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो भारतीय मूल की दक्षिण अफ्रीकी गीता रामजी जिन्हें मार्च 2020 में अंतिम सांस ली, इनको किस क्षेत्र में अपने योगदान के लिए जाना जाता है? तो विज्ञानों विषाणु विज्ञान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये हमारा आज का सेट कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले सेट में, तब तक के लिए क्या करना है, आप इनका पीडीएफ आप हमारे Telegram channel target SSC by Manik Nayak से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर उस टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, 2022 का आपका प्लेलिस्ट बना दिया गया है, आप उसको जाके देख सकते हैं। जीके का शिफ्ट वाइज बनाया गया, 2021 का भी चल रहा है और जल्द ही हम लोग 2020 का भी स्टार्ट करेंगे और हम लोग चार साल फाइव ईयर पेपर को यहाँ पर डिस्कस जल्दी जल्दी कर लेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।